हेलो एंड welcome friends, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है एक बार फिर आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम E S P eight two six six Node M C U का यूज़ करके एक डिस्प्ले बोर्ड बनाएंगे वाईफाई वाला, ठीक है। तो हमें चाहिए Node M C U, pin header female वाले, अपना मोबाइल फ़ोन, दो पी टेन बोर्ड चाहिए, एक मोबाइल चार्जर चाहिए, यू एस बी केबल के साथ माइक्रो यू एस बी, ठीक है, या पावर बैंक भी आप ले सकते हैं। माइक्रो यू एस बी केबल क्योंकि हमारा NodeMCU जो है माइक्रो यू एस बी को सपोर्ट करता है, ठीक है। तो अब वायरिंग कैसे होगी आप देखिए, ये पी टेन बोर्ड का कनेक्टर है, ठीक है, ये ऐसी ही पिंस होती है उसके पीछे, ठीक है। तो ये 16 पिन का जो है पी टेन बोर्ड का कनेक्टर है। कनेक्शन कैसे होगा यहाँ समझिए ज़रा, ठीक है। पी टेन बोर्ड का ए जो है डी जीरो पे टच होगा, कनेक्ट होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ओ ई, ओ ई दिख रहा है यहाँ पे, ये कहाँ कनेक्ट होगा, डी एट पे। तो देखिए यहाँ पर डी एट है, तो यहाँ से एक वायर की मदद से हम सोल्डर करेंगे ओ ई पिन को, ठीक है। आई होप समझ आया होगा, ठीक है। इसी तरह से ए वाली पिन डी जीरो पे जाएगी, देखिए ये डी जीरो दिख रहा है, इसको हम कनेक्ट करेंगे यहाँ पर ए पॉइंट पर, ठीक है। तो यहाँ पर हर एक वायर अलग कलर से ले रहा हूँ ताकि आपका कंफ्यूजन ना रहे कोई भी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डी सिक्स जो है बी पॉइंट से कनेक्ट होगा, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर देखिए क्लॉक जो है डी फाइव, तो डी फाइव का है हमारा ये रहा, तो डी फाइव से यहाँ पर देखिए जो क्लॉक वाली जो पिन है, ठीक है, इसमें जो पूरा 16 पिन का कनेक्टर है पी टेन का, वो पूरा कनेक्ट नहीं होगा, उसमें केवल ये जो तीन यहाँ पर दिख रहे हैं और तीन यहाँ पर छः और एक ग्राउंड का सात पिन ही, केवल सेवन वायर्स हमें कनेक्ट करना है 16 में से, ठीक है। तो डी थ्री को कनेक्ट कर देंगे हम लैच वाली पिन से, ठीक है। और अब जो डेटा है वो फाइनली आएगा डी सेवन से, तो ये हमारी डी सेवन, ठीक है, डी सेवन से हम जो है हमारी डेटा पिन को कनेक्ट कर देंगे। ओके, तो यहाँ पर सारे पिन्स जो है हो चुकी है, केवल ग्राउंड बचा है। तो ग्राउंड का आप देखिए यहाँ पर पी टेन कनेक्टर पे जहाँ पे ग्राउंड दिया हुआ है, ठीक है। देखिए ग्राउंड को ग्राउंड से कनेक्ट करना मतलब पी टेन बोर्ड का जो ग्राउंड है, देखिए ये सारी पिन्स जो है ना ये सारी ग्राउंड होगी, तो इन सभी को एक वायर से कनेक्ट कर देंगे और फिर यहाँ पर जो हमारा NodeMCU का ग्राउंड है इससे जोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पिन कनेक्शन कंप्लीट हो गया। तो इस तरह का आप कंट्रोलर बना लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको जो ये पी टेन का कनेक्टर दिया है ना मैंने, यहाँ पर आप मेल टाइप के पिन हेडर सोल्डर करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वोल्टेज इन और ग्राउंड है, तो यहाँ पर हम जो है 5 वोल्ट का इनपुट देंगे। हमारा पी टेन बोर्ड भी 5 वोल्ट से चलता है, तो वही यहाँ पर भी जोड़ देंगे और ग्राउंड सभी का पी टेन बोर्ड का कॉमन कर देंगे। देखिए यहाँ पर इस तरह से कनेक्शन करना है। अभी देख रहा है ये सारे वायर्स तो हमने कनेक्ट कर दिए यहाँ पर कंट्रोलर के, और अब देखिए यहाँ पर इन सब पिन्स को हम चाहे तो एक एक करके कनेक्ट कर सकते हैं फीमेल कनेक्टर से, या फिर एक पिन हेडर बना दे मेल वाला। और पॉजिटिव नेगेटिव हमने यहाँ पर दिए और यही पॉजिटिव नेगेटिव पी टेन में भी दे दिए, ठीक है। वी सी सी और ग्राउंड जहाँ लिखा है पी टेन पे वहाँ पर। तो इस तरह से हम एक कंट्रोलर बना लेंगे। ये वाला कंट्रोलर मैंने बना दिया है, ठीक है। तो अब मैं इसको कैसे कनेक्ट करूँगा पी टेन से वो समझ लीजिए। वायरिंग बिल्कुल उसी तरह से जैसी मैंने बताई थी, यहाँ पर आपको कनेक्टर दिख रहा होगा और इस तरह का एक फ्लैप केबल आएगा, ठीक है। हर एक पी टेन बोर्ड के साथ एक फ्लैप केबल आता है, तो इसे हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ पर कनेक्ट किया और इसका जो दूसरा एंड है वो पी टेन बोर्ड पे कनेक्ट हो जाएगा। तो पी टेन बोर्ड पे देखिए दो एंड होते हैं ना, मतलब दो कनेक्टर होते हैं। तो किस पे करना, जिस पे ऐसा एरो होगा ना वो उसका इनपुट का है, तो वहाँ पर हमको ये वाला जो है दूसरा कनेक्टर कनेक्ट करना है। और ये केवल सीधा ही कनेक्ट होता है ना, उल्टा करने की कोशिश करेंगे तो कनेक्टर टूट जाएगा। तो ये यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये कनेक्शन हो गया है कंप्लीट। अब प्लस माइनस देखिए यहाँ जुड़ रहा है और हमें यहाँ पर दो पी टेन बोर्ड यूज़ करने हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली दो फ्लैप केबल होगी। तो अब यहाँ पर देखिए ये कनेक्टर यहाँ लगेगा, वो इनपुट का था, ये आउटपुट का कनेक्टर है, और ये आउटपुट का कनेक्टर दूसरे बोर्ड के इनपुट के कनेक्टर से कनेक्ट होगा। देखिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है ना, ये देखिए एरो दिख रहा है, तो ये इसका इनपुट है। तो यहाँ पर हम इसे कनेक्ट कर देंगे, ओके। तो केवल दो बोर्ड हमें कनेक्ट करने हैं क्योंकि हमें एक wifi displayboard बनाना है ना। हम कोई भी मैसेज जो मोबाइल में लिखेंगे ना वो इसके ऊपर स्क्रॉल करता हुआ जाएगा। अब देखिए वीसीसी और ग्राउंड बहुत ही सिंपल खेल था, मैंने बताया था ना NodeMCU में जहाँ वीसीसी ग्राउंड है। अब देखिए वीसीसी फाइव वोल्ट प्लस हो जाएगा और जहाँ ग्राउंड है वहाँ ब्लैक वायर जोड़ा है जो कि माइनस का रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से अब दो वायर और जा रहे हैं जो दूसरे बोर्ड के वीसीसी ग्राउंड तक जाएंगे। यहाँ पर देखिए इनपुट कनेक्ट किया और ये वीसीसी ग्राउंड है, देखिए रेड वाला वीसीसी और इधर वाला ग्राउंड। इसमें जो है ना चार पिन का कनेक्टर है, पावर कनेक्टर, दो वीसीसी है दो ग्राउंड है, ओके। तो यहाँ पर हमने ये कनेक्ट कर दिया। अब ये जो हमारा कंट्रोलर है ना, इसको हमने वीसीसी ग्राउंड यहाँ दिया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। वीसीसी ग्राउंड लिखा है ना, बिल्कुल। तो यहाँ पर देना है केवल फाइव वोल्ट देना है। हमारा NodeMCU जो है ना थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट के लॉजिक पे काम करता है, लेकिन हमें इनपुट कितना देना है, फाइव वोल्ट, क्योंकि हमारा पी टेन बोर्ड जो है वो फाइव वोल्ट पे वर्क करता है, ओके। तो कनेक्शन आपको समझ में आ गया होगा। अब इसमें एक छोटा सा कोड अपलोड करना बहुत आसानी से हो जाएगा। एक माइक्रो यूएसबी केबल लेंगे, यूएसबी है ना, माइक्रो यूएसबी, इसको यहाँ पर हमने कनेक्ट किया और इसे हम जो है हमारे कंप्यूटर से जोड़ देंगे इस प्रकार से, ठीक है। कंप्यूटर पर जोड़कर पी टेन से इसको निकाल लेंगे क्योंकि सारा लोड जो है वो यूएसबी से लेने लग जाएगा फाइव वोल्ट का पी टेन बोर्ड ग्लो करने का। तो इसने कनेक्टर को निकाल दिया। अब देखिए आपको ये फोल्डर मिलेगा, ये सारी फाइल्स मिलेगी, इसके डाउनलोड लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये फाइल्स आप डाउनलोड करेंगे। देखिए एक तो ऐप है और एक इसकी डेटा फाइल है, बिन फाइल। तो ये जो ऐप है ना, इसको आप ओपन करेंगे, ठीक है। तो ये ऐप ओपन की आपने, ठीक है। ये जो है इसमें आप कॉम्पोर्ट, जो भी कॉम्पोर्ट पे आपका जो है NodeMCU कॉन्फ़िगर हुआ है वो कॉम्पोर्ट यहाँ सेलेक्ट करना है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल सेम रखना है आपको, है ना। और यहाँ पर बिन फाइल जो है ब्राउज़ करनी है, तो ये हमने जो बिन फाइल डाउनलोड करेंगे ये रही wifi displayboard बिन फाइल, इसका भी डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ओके। तो ये फाइल इधर ब्राउज़ किया, यहाँ पे सारी सेटिंग्स एज इट इज़ रखेंगे और फ्लैश बटन दबा देंगे। तो जैसे ही आप फ्लैश बटन दबाएंगे, दबाइए ज़रा, ठीक है, तो अभी फ्लैश बटन मैंने दबा दिया है। It will take some time. और जैसे हम ये बटन दबाते हैं ना, इसमें जो हमारा NodeMcu है उसके अंदर लाइट जो है फ्लिकर करना शुरू कर देती है जब तक प्रोसेस चलती है। लगभग पाँच से दस सेकंड तक ये प्रोसेस चल सकती है, तब तक ये लाइट फ्लिकर करेगी। देखिए कोड अपलोड हो रहा है। रुकिए मैं थोड़ा सा इसके ऊपर डार्क करता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। ये देखिए, मतलब ये कोड जो है इसमें NodeMCU में अपलोड हो रहा है, ठीक है। कोड अपलोड होते टाइम आप P10 board से जो है इसको निकाल लें, ठीक है, फ्लैप केबल को। अभी जैसे ही हो जाएगा ना ये मैसेज आएगा, इसको ओके कर देना। अब आप जो है इसको ओके करके इस ऐप को बंद कर सकते हैं। और अब इसको जैसे ही हम P10 board से कनेक्ट करेंगे, हम देखेंगे कि हमारा जो है wifi displayboard तैयार हो गया है, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से हमने एक ये वाईफाई वाला कंट्रोलर बना दिया P10 board का, जिसके ऊपर मैसेज जो है एक मोबाइल ऐप से जो है इस पर चलेगा। मोबाइल ऐप भी आपको बताऊंगा कहाँ मिलेगी, कैसे डाउनलोड करनी है। फ्री डाउनलोड है सारे, तीन फाइल्स आपको लेनी है, ठीक है। देखिए ये वाला जो कनेक्टर है इनपुट का है, तो अगेन ये इनपुट में मैं जोड़ देता हूँ। ये दोनों बोर्ड में जो है ना, बोर्ड नंबर वन ये वाला जिसमें हमने इनपुट दिया, देखिए जैसे ही कनेक्ट किया यहाँ पे मैसेज जो है डिस्प्ले होने लग गया। रुकिए अभी ये थोड़ा उल्टा डिस्प्ले हो रहा है, मैं इसको पूरे को घुमा देता हूँ, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये पूरा मैसेज चल रहा है। अभी कैमरा की वजह से आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा क्योंकि कैमरा के लेंस पे पूरा ब्लूइश जो है ये रेडिएशन आ रहा है, आप देख रहे होंगे। थोड़ा अंधेरा करके बताता हूँ, देखिए इस तरह से ये दिखेगा। तो काफ़ी अच्छा डिस्प्ले आएगा, काफ़ी बड़ा है क्योंकि दो P10 board जोड़े हैं हमने। तो यहाँ पर आप अपना मैसेज जो है जो भी है वो इस पर स्क्रॉल करता हुआ देख सकते हैं। मैंने देखिए यहाँ पे अलग-अलग टेक्स्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं अलग-अलग टेक्स्ट जो यहाँ पे स्क्रॉल हो रहा है ना उसका कोड दे दूंगा आपको डाउनलोड में। तो अलग-अलग हैंडराइटिंग में अलग-अलग साइज़ में आप अपना मैसेज जो है इस पर स्क्रॉल कर पाएंगे, ठीक है। अब मोबाइल ऐप कौन सी है जिसके थ्रू हम इस पर मैसेज चेंज कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इस पर मैसेज चेंज कैसे करना है बिल्कुल मैं बताऊंगा, वीडियो पर बने रहिए, ठीक है। अच्छा, इससे पहले एक Internet Clock का मैंने बनाया था वीडियो। तो P10 board का यूज़ करके Internet Clock हम बना सकते हैं और किसी भी कलर में बना सकते हैं डेफिनेटली। अभी यहाँ से व्यू देखिए काफ़ी अच्छा आ रहा है इस डिस्प्ले बोर्ड पर, ठीक है। तो Internet Clock का किट भी अवेलेबल है और ये वाला जो है हमारा wifi displayboard, इसका भी किट DIY किट अवेलेबल है, आप परचेस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम चलेंगे हमारी ऐप कैसे डाउनलोड करना है। देखिए एक ऐप रहेगी, इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। आप जो है उस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। इंस्टॉल ये थोड़ा टाइम लगेगा इंस्टॉल होने में और डेफिनेटली एक वार्निंग भी आएगा क्योंकि ये प्ले स्टोर से आप डाउनलोड नहीं कर रहे हैं, मेरा बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसको आप ओपन करेंगे, ओपन अभी नहीं करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, पहले जो डिस्प्ले बोर्ड है ना वाईफाई ऑन करेंगे अपने फ़ोन का, और इस जो हमारा NodeMCU है वो एक हॉटस्पॉट बनाता है, उससे कनेक्ट करना है, ठीक है। हमने जो अभी कंट्रोलर बनाया है ना वो एक वाईफाई रेंज क्रिएट करेगा। यहाँ पे देखिए मनमोहन wifi displee, उससे कनेक्ट होंगे आप टैप करके। और इसका पासवर्ड सुनिए, मेरा मोबाइल नंबर है eight nine eight nine eight one one three nine seven, ठीक है। तो आपको ये हॉटस्पॉट का नेम तो रहेगा मनमोहन wifi डिस्प्ले, और ये मोबाइल नंबर इसका पासवर्ड है। डेफिनेटली वो वेबसाइट पे भी मैं दे दूंगा आपको आईडी पासवर्ड क्या डालना है। और जैसे हम कनेक्ट हो जाएंगे इसको एक, एक आईपी एड्रेस गेन करेगा। ओके, अब आप इस ऐप को ओपन करेंगे जो इंस्टॉल हुई है, ठीक है। इंस्टॉल मैंने बताया आपको, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ये ऐप इंस्टॉल कर चुके होंगे। wifi डिस्प्ले इसका नाम है, आइकॉन डिफरेंट रहेगा, है ना, ऐप को हमेशा अपडेट करता रहूँगा। तो ये ऐप जैसे ही आप ओपन करेंगे ऐसा दिखाई देगा। इसमें देखिए मैसेज मैं यहाँ पर डालता हूँ, देखिए न्यू ईयर का ओकेजन है तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ हैप्पी न्यू ईयर, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मैसेज डाला और the moment I press the switch, जैसे ही दबाऊंगा मैं ये सेंड बटन, आप देखें कि यहाँ पे ऑलरेडी पूरा टेक्स्ट चेंज हो गया और देखिए क्या लिखा हुआ है, हैप्पी न्यू ईयर। ओके, तो इस पर मैसेज चेंज करना बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। और ऐप आपको फ्री एक्सेस है, आराम से डाउनलोड कीजिए और इसको मैं हमेशा ऐप को अपडेट भी करता रहूँगा, जो आपको फ्री में मिलता रहेगा अपडेट। अभी देखिए नया मैसेज डालते हैं, यहाँ पे जो है ना two thousand twenty three, two zero two three भी लिख के फिर सेंड करता हूँ। तो देखिए अभी जो है मैसेज चेंज हो गया है, हैप्पी न्यू ईयर 2023, ठीक है। तो इस तरह से आप मैसेज इतनी आसानी से आप इसके ऊपर चेंज कर पाएंगे, ठीक है। दो P10 board का यूज़ करके हमने एक ये wirelessdisplay board बनाया है, नोटिस बोर्ड कह सकते हैं, wifi डिस्प्ले बोर्ड कह सकते हैं। बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों। पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और कमेंट करेंगे, मुझे बहुत बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। इस प्रोजेक्ट का पूरा DIY किट आपको मेरे पास मिल जाएगा, बना हुआ चाहिए डेफिनेटली मिल जाएगा, DIY किट चाहिए मिल जाएगा, आप वीडियो देख के बना सकते हैं। कोई भी परेशानी आए बिल्कुल मुझे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। कॉल बार बार ना करें क्योंकि हर बार मैं आपका कॉल उठा नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्प्ले आपको दिख रहा होगा, काफ़ी अच्छा डिस्प्ले ये आ रहा है, ठीक है। और जितना मतलब कैमरे में मैं दिखा पा रहा हूँ ना, उससे काफ़ी अच्छा यहाँ पे व्यू दे रहा है, ठीक है। आप ब्लू, रेड, ग्रीन किसी भी कलर में, वाइट कलर में, किसी भी कलर में P10 board लीजिए और उसके ऊपर जो है डिस्प्ले बताइए, ठीक है। आगे आने वाले वीडियो में मैं R G B P ten board के ऊपर बताऊंगा प्रोजेक्ट्स, ठीक है। तो आप कमेंट करके बताइए देखना चाहते हैं या नहीं, और देखना चाहते हैं तो क्या सीखना चाहते हैं, आप बिल्कुल कमेंट करके बताइए। P10 board के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी, आर्डिनो और NodeMCU वाली पूरी प्रोग्रामिंग दी जाएगी, ठीक है। अच्छा मैं आपको बता दूं, NodeMCU के ऊपर एक चैनल बनाया मैंने, ठीक है। तो वो चैनल आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। उसके ऊपर केवल NodeMCU की और वाईफाई वाले प्रोजेक्ट ही हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ये वाला जो Manmohan Pal नाम का चैनल है ना, इस पर हम मेनली इलेक्ट्रॉनिक्स, आर्डिनो और डेफिनेटली NodeMCU, IoT ये सब डिस्कस करते हैं। केवल NodeMCU जिसको सीखना है बिल्कुल उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसमें वन बाय वन सीक्वेंस में आपको सारे वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और कमेंट तो अभी कर ही दो आप, अच्छा लगा ही होगा वीडियो। और आगे आने वाला वीडियो किस चीज़ के ऊपर बनाओ बिल्कुल आप कमेंट करके बताइए। Thank you very much, have a good day, love you all.